नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Shikhar Academy के यूट्यूब चैनल पर। देखिए, आज सैटरडे का क्वेश्चन सॉल्यूशन है। इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, उच्चारण स्थान की दृष्टि से हिंदी के अ और आ का जो ये स्वर हैं इनका उच्चारण स्थान बताना है। इसमें से देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा कंठ से इनका उच्चारण किया जाता है, कंठ। अब जितने भी सारे स्वर हैं उनका उच्चारण स्थान देख लीजिए। अ और आ का उच्चारण स्थान कंठ है और ई और बड़ी ई का उच्चारण स्थान तालु से होता है और उ और ऊ का स्थान ये ओष्ठ से होता है, बाकी री का मूर्धन्य से। और अब देखिए ए और ऐ इनका उच्चारण स्थान कंठ और तालु दोनों के माध्यम से हो जाएगा, तो इसमें आ जाएगा कंठ, कंठ तालव्य, कंठ तालव्य से इसका उच्चारण स्थान है। ओ और औ का उच्चारण स्थान कंठ ओष्ठ से हो जाएगा, कंठ ओष्ठ से। तो सभी स्वरों के उच्चारण स्थान देख लीजिए। अब इसमें से तालव्य से, तालव्य से मैंने बता दिया कि छोटा ई और बड़ा ई का, ओष्ठ से उ और ऊ का उच्चारण, बाकी मूर्धन्य से री का उच्चारण मूर्धा से होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number two, question number two देखिए। क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें लिखा हुआ है वह बहुत खाता है। इस वाक्य में प्रयुक्त जो बहुत है ये शब्द किस प्रकार का है? तो यहाँ पे मात्रा को बताया गया है, अपूर्णांक शोधक विशेषण ये नहीं होगा, तो इसका सही आंसर होगा परिमाण बोधक विशेषण। परिमाण मतलब माप तोल से संबंधित है, बहुत कम, तो सही आंसर इसका हो जाएगा बी ऑप्शन, परिमाण बोधक विशेषण हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, question number three. Question number three है, वह आए तो मैं जाऊं, वह आए तो मैं जाऊं, इस वाक्य में कौन सा काल है पूछा गया है। पहले तो आपने देखना है भूतकाल है, भविष्यकाल है या वर्तमान काल है। इसमें देखिए ऑप्शन नंबर ए है हेतु हेतुमद भविष्यकाल, और ऑप्शन नंबर बी इसमें भूतकाल दे रखा है, ऑप्शन नंबर सी संभाव्य भविष्यकाल, ऑप्शन नंबर डी सामान्य भविष्यकाल। तो इसका हो जाएगा हेतु हेतुमद भविष्यकाल, यानी कि जैसे शर्त रखी जाती है वह आए तब मैं जाऊं, ठीक है, इस तरह के वाक्यों में भविष्यकाल हो जाएगा हेतु हेतुमद भविष्यकाल। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर इसमें पूछा जा, जाए आपसे कि वह आता तो मैं जाता, अगर वर्षा होती, अगर वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, फसल अच्छी होती, होती बोला गया है इसलिए भूतकाल का वाक्य बन जाएगा, हेतु हेतुमद भूतकाल बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है वह आए तो मैं जाऊं, यानी कि भविष्य काल का है। और अगर ऐसा ही क्वेश्चन आए कि अगर वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, तो इस टाइप के वाक्य हो जाएंगे हेतु हेतुमद भूतकाल। ठीक है, तो सही आंसर इसका हो जाएगा ए। अगर संभाव्य भविष्यकाल का वाक्य है, इसमें संभावना रखी जाती है शायद, ऐसे वाक्य होते हैं शायद चोर पकड़ा जाए, पकड़ा जाए, ऐसा वाक्य आए तो शायद शब्द आ रहा है तो संभावना व्यक्त की जा रही है भविष्यकाल में, सो चोर पकड़ा जाए, तो ये वाक्य हो जाएगा संभाव्य भविष्यकाल। सामान्य भविष्यकाल में वाक्यों के लास्ट में गा, गी, गे इस तरह के शब्द आते हैं, तो इसे भी आपने ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, शुद्ध वाक्य का चयन करना है, तो इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा है बताइए। चलिए इसका आंसर देखते हैं, शुद्ध वाक्य कौन सा है, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। ए वाक्य है मैंने तरह तरह के रेशम के कपड़े पसंद किए, तो रेशम के कपड़े नहीं होगा इसमें, रेशमी कपड़े, रेशमी कपड़े होगा। मैंने तरह तरह के रेशमी कपड़े पसंद किए, तो ये वाक्य अशुद्ध है। वाक्य दूसरा वाक्य देखिए, तुम्हारी दृष्टि तुम्हारी पुस्तक पर होनी चाहिए। इसमें से देखो दो बार तुम्हारी नहीं आएगा, सीधे वाक्य होगा तुम्हारी दृष्टि पुस्तक पर होनी चाहिए, ये होना चाहिए था इसमें। अगला देखिए, इस ग्रंथ का निर्माण तुलसीदास ने किया, ऐसा नहीं होगा इसमें वाक्य शुद्ध वाक्य होगा, इस ग्रंथ के रचनाकार, इसमें आएगा इस ग्रंथ के रचनाकार तुलसीदास हैं, इस तरह से आएगा, या इस ग्रंथ की रचना तुलसीदास ने की, इस तरह से वाक्य होगा। अगला देखिए डी वाक्य जो है, समाज की वर्तमान दशा चिंताजनक है, ये बिल्कुल सही वाक्य है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, अमी का तत्सम रूप क्या होगा, तो इसका बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, अमी का तत्सम रूप बताना है। तो तत्सम यानी कि इसका संस्कृत रूप जो संस्कृत से हिंदी में आए हैं, तद्भव शब्द है अमी, इसका हमने बनाना है तत्सम रूप क्या होगा ये बताइए। तो अमी जो शब्द बना है संस्कृत के अमृत शब्द से बना है, तो इसका तत्सम रूप हो जाएगा अमृत, अमृत इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए।
अगला क्वेश्चन है, इंद्र का पर्यायवाची नहीं है। तो इंद्र के अनेक पर्यायवाची शब्द हैं, जैसे देवेंद्र, सुरेंद्र, महेंद्र, तो ये सारे पर्यायवाची। शक्र भी उसका पर्यायवाची है। सुरपति, सुर देवताओं के पति, ये भी इनका पर्यायवाची। पर्वतारी, ये भी पर्यायवाची है इंद्र का। भूपेंद्र, भूपेंद्र मतलब होता है भूप प्लस इंद्र, यानी कि पृथ्वी का राजा, पृथ्वी का जो राजा है इसे भूपेंद्र कहा जाता है। तो ये इंद्र का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, इंद्र का पर्यायवाची नहीं होगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन है अधम का विलोम होगा। अधम का विलोम शब्द बताइए सभी, अधम का विलोम शब्द क्या होगा? तो देखिए इसमें अधम का हो जाता है उत्तम, अधम का विलोम शब्द उत्तम हो जाता है। और धर्म का विलोम शब्द इसमें अ जुड़ जाएगा, अधर्म, ये इसका विलोम शब्द हो जाएगा। और इसमें महत्तम है, महत्तम का विलोम लघुत्तम हो जाएगा, लघुत्तम, लघुत्तम इसका विलोम हो जाएगा। बाकी इसको छोड़ दीजिए, अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला देखिए इसके बाद एट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, एक माणी घ्यू द्यू नाली जमीन में कौन सा विशेषण है? चलिए इसका आंसर दीजिए सभी। अब ये एक तरह का गढ़वाली शब्द भी है, गढ़वाली में आपने विशेषण बताना है। तो इसमें देखिए पूछा गया है एक माणी घ्यू और द्वि नाली जमीन, इसमें कौन सा विशेषण है? अब मापतौल से संबंधित बताया गया है, एक मण, एक मण आपका घ्यू है और द्वि नाली जमीन है। तो मापतौल से संबंधित जो चीजें होती हैं वो किस में आती हैं? मापतौल से संबंधित आपको पता होगा हिंदी में, तो ये गुणवाचक में तो गुण वगैरह के विषय में, संख्या के विषय में भी नहीं है, तो परिमाणवाचक विशेषण सही हो जाएगा, मापतौल से संबंधित परिमाणवाचक। ठीक है, एक होता है परिणाम, परिणाम, परिणाम मतलब रिजल्ट, और ये है परिमाण, परिमाण मतलब मापतौल से संबंधित है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सार्वनामिक नहीं है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा बिल्कुल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, सूची ए को सूची दो से मिलान करना है इसमें। तो इसमें क्या होगा, इसको पूरा क्वेश्चन पहले दिखा देते हैं। क्वेश्चन देखिए इस तरह से है क्वेश्चन, तो ऑप्शन हमने चयन करना है, सूची ए को सूची बी से मिलान करना है। तो इसमें देखिए क्या होगा इसका आंसर।
इसमें हो जाएगा पत्नी को बौरवाण कहते हैं, ए का सी। परिश्रमी जो होता है कई बार बोल देते हैं किसान है बड़ा, ठीक है, ये परिश्रमी हो जाएगा। पिता को जणदारो ये कहा जाता है, और पोटली को कई बार पोटली कहते होंगे, कुठियार, कुठियार देख लीजिए तो कुठियार यानी कि पोटली से संबंधित है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ए का थ्री, बी का वन और सी का टू, डी का फोर। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टिप्पण भिड़ाना मुहावरे का सही अर्थ है। तो टिप्पण भिड़ाना ये मुहावरा जो है इसका सही अं-, इसका सही आंसर हो जाएगा टिप्पण भिराना मतलब सिफारिश करना, सिफारिश करना टिप्पण भिराना का सही अर्थ है। बाकी देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है निम्न पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। अब इसमें अलंकार बताना है आपने। देखिए इस क्वेश्चन में अलंकार कौन सा होगा, पूछा गया है नाक का मोती अधर की क्रांति से, बीज दाड़िम का समझकर भ्रांति से, देखकर सहसा हुआ सुख मौन, सोचता है अन्य सुख यह कौन है। तो यहाँ पे दाड़िम और, दाड़िम और मोती में यहाँ पे आपका इस तरह से भ्रांति पैदा हो रही है, तो ये भ्रांतिमान अलंकार हो जाएगा इन दोनों में। जो मोती है, नाक का मोती, ये दाड़िम की तरह वो लग रहा है, तो इसमें भ्रांति पैदा हो रही है दोनों में, तो भ्रांतिमान हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है, इसका सही आंसर बताना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें विराम चिन्ह दिए गए हैं, तो विराम चिन्ह बताने हैं कौन कौन से हैं। तो आपने देखे होंगे कई विराम चिन्ह होते हैं, तो इनमें से विराम चिन्ह कुछ दिए गए हैं, इनका सही मिलान करना है। तो अल्प विराम, अल्प विराम है जहां वाक्य में कम समय के लिए रुका जाता है, अल्प विराम। कोष्टक, कोष्टक कई प्रकार के कोष्टक, मझला कोष्टक, बड़ा कोष्टक, छोटा कोष्टक, इस तरह से कोष्टक होते हैं। रेखा कोष्टक भी आपने पढ़े होंगे, ठीक है। संक्षेप सूचक यानी कि किसी को जैसे हम डॉक्टर वगैरह लिखते हैं, इसमें आगे इस तरह से जीरो लगाते हैं, लेकिन ये थोड़ा नीचे यहाँ होना चाहिए जीरो, ये हो गया संक्षेप सूचक। योजक चिन्ह या संयोजक चिन्ह, योजक माता पिता, दो चीजों को जोड़, इसमें जोड़ रहा है माता और पिता, इसमें बीच में हम जो शब्द ये लगाते हैं योजक चिन्ह जोड़ने का काम कर रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए का थ्री और बी का फोर, ए का थ्री बी का फोर, लास्ट वाला ऑप्शन डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। डी ऑप्शन सही है, थोड़ा सा नीचे क्वेश्चन देखते हैं, डी ऑप्शन इसका ये वाला सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नवोदा, नवोदा में संधि विच्छेद है, क्वेश्चन नंबर तेरह, इसका आंसर दीजिए। नवोदा में कौन सा संधि विच्छेद हो जाएगा?
इसमें देखिए नवोदा में यहाँ पे दोनों एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसमें बड़ा ऊ लगा देते हैं तो नौ प्लस ऊदा, ठीक है, नौ प्लस ऊदा, अ प्लस ऊ बराबर ओ बन रहा है, तो इस तरह से ये शब्द आपका सही है। नवोदा में नौ प्लस ऊदा संधि विच्छेद होगा इसका। अगला देखिए, निम्न शब्दों में से देशज शब्द का चयन कीजिए। तो आपने देखे होंगे शब्दों के प्रकार, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज शब्द। तो इनमें से हमने बनाना है देशज शब्द। देशज मतलब देशज, तो देश में जिस जो पैदा हुए हैं देशज शब्द। तो इसमें डोंगा, लोटा, इस तरह के कई शब्द हैं, जूता, डिबिया, ठीक है, तो ऐसे शब्द आपके देशज कहलाते हैं। डोंगा हो जाएगा सही। बाकी जो संस्कृत के शब्द हैं तत्सम, तत्सम शब्द, और जो संस्कृत से हिंदी में आ चुके हैं तद्भव, तद्भव शब्द, और इसमें देश में जो पैदा हुए हैं देशज शब्द, और इसके अलावा जो विदेशी शब्द हैं उन्हें हम विदेशज शब्द कहते हैं। तो विदेशज भी अरबी, फारसी, अन्य जापानी वगैरह अन्य शब्द ये विदेशज शब्दों में आते हैं, तो इनको ध्यान रखना है। इसमें से डोंगा हो जाएगा देशज शब्द। अगला देखिए, पानी निरंतर बह रहा है, वाक्य में निरंतर किस प्रकार की क्रिया विशेषण है? तो निरंतरता का जहां पे बोध हो, वाक्य आपका कार्य लगातार चल रहा हो, निरंतरता का बोध दिखाई दे, तो इसमें आपका रीतिवाचक क्रिया विशेषण होता है। तो निरंतर यहाँ पे रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कालवाचक समय के लिए है, परिमाणवाचक मापतौल से संबंधित, और स्थानवाचक कहाँ पे किस स्थान पर हो रही है उससे संबंधित है। अगला देखिए इसमें अगला क्वेश्चन है, सभी राज्य सरकारों को भेजा जाने वाला सरकारी पत्र कहलाता है। तो सभी राज्य सरकारों को जो पत्र भेजा जाता है उसे हम परिपत्र, यानी कि हर जगह ये घूमता है, परिपत्र कहलाता है। अनुस्मारक, रिमाइंडर, यानी कि याद दिलाने के लिए जिन पत्रों को भेजा जाता है अनुस्मारक कहा जाता है। अधिसूचना जो गजट में जारी की जाती है इसे हम अधिसूचना, नियुक्ति वगैरह जो होती है गजट वगैरह में जो जारी हो जाती है उसे अधिसूचना कहते हैं। कार्यालय में एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय के लिए जो आदेश पारित किए जाते हैं कार्यालय आदेश कहलाते हैं। तो इसका सही आंसर आपका होगा परिपत्र। इसका सही आंसर हो जाएगा परिपत्र, यानी कि राज्य सरकार राज्य सरकारों को भेजा जाने वाला सरकारी पत्र ये परिपत्र कहलाता है। ऑप्शन नंबर इसमें से डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 16 हो चुका है। अब सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं। इसमें है स, तीनों स हैं और इसके अलावा ह है, तो इनका ये व्यंजन क्या कहलाते हैं ये पूछा गया है। चलिए इसका आंसर दीजिए सभी, इसका क्या आंसर हो जाएगा बताइए। तो इसमें से प्रकंपी है, प्रकंपी या लुंठित व्यंजन जो है तो कौन कौन से होते हैं? र जो व्यंजन है इसे प्रकंपी या लुंठित कहा जाता है। इसमें से संघर्षी व्यंजन, तो ये हो जाएगा संघर्षी व्यंजन हो जाएगा ये वाला। और इसमें से स्पर्शी व्यंजन जो शरीर के किसी भाग को, जैसे मुंह के उच्चारण करते टाइम मुंह के किसी अंग को उच्चार उसको स्पर्श करते हैं तो ये स्पर्शी व्यंजन हो जाएंगे। इनकी टोटल संख्या 25 है। जैसे आपने देखा होगा कंठ, तालु, मूर्धा, औष्ठ्य और दंत्य, इस तरह के पांच वर्गों में बटे हुए हैं। टोटल 25 संख्या है। स्पर्श संघर्षी होते हैं चौ, छ, जो, झ, चौ वर्ग के जो चार अक्षर हैं ये कहलाते हैं, स्पर्श भी करते हैं और संघर्ष भी इनमें होता है, तो वो कहलाते हैं स्पर्श संघर्षी व्यंजन। तो सही आंसर इसका हो जाएगा संघर्षी व्यंजन ये कहलाते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है, वह बहुत अच्छा लड़का है। तो इसमें पूछा गया है कि वह क्या है, इसमें पूछा गया है कि वह क्या है। तो अनिश्चयवाचक है या निश्चयवाचक है, संबंधवाचक है, निजवाचक है। तो वह उसकी ओर संकेत किया जा रहा है तो निश्चित है, निश्चितता का बोध बता रहा है कि वह अच्छा लड़का है। जब वो दिख रहा है, एक निश्चितता का बोध प्रकट कर रहा है, तो उसमें निश्चित वाचक हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा निश्चित वाचक सर्वनाम। ठीक है, कुछ और इस तरह के शब्द जब आते हैं तो इसमें आपका अनिश्चयवाचक हो जाएगा। अगला देखिए, इसमें अगला क्वेश्चन है उन्नीसवां क्वेश्चन। उन्नीसवां क्वेश्चन है प्रत्याशित शब्द में मूल शब्द है। तो प्रत्याशित जो शब्द है इसमें मूल शब्द क्या होगा? प्रत्याशित शब्द में मूल शब्द हो जाएगा प्रति। एक तो आगे इसमें प्रति जुड़ा हुआ है, प्र जुड़ा हुआ है, प्रत्याशित, प्रति प्लस आसित, इसमें इत भी लास्ट में इत जुड़ेगा, इत और प्रति शब्द जुड़ेगा और बीच में आपका आशा बचेगा, आशा। तो इत, इत, बाकी आशा, आशा इसमें मूल शब्द बच जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। प्रति प्लस आशा प्लस इत, इसमें इस तरह से शब्द टूटेगा। अगला देखिए, अगला बीसवां क्वेश्चन है, जो संज्ञा सर्वनाम और शब्दों से जुड़कर नए शब्दों की रचना करते हैं उन प्रत्ययों को क्या कहते हैं? तो आपने देखे होंगे विकारी शब्दों की संख्या, विकारी शब्द किन्हें किन्हें कहते हैं। विकारी शब्द हम इसमें देखते हैं, संज्ञा विकारी शब्द है, सर्वनाम विकारी शब्द है, संज्ञा सर्वनाम और विशेषण, विशेषण इन तीनों से जो आपके प्रत्यय बनते हैं, प्रत्ययों की रचना होती है, इन प्रत्ययों को हम तद्धित प्रत्यय कहते हैं, तद्धित, तद्धित प्रत्यय। और जो क्रिया या धातु से जिस विशेषण की रच, जिस प्रत्यय की रचना होती है क्रिया से या धातु से, और उसे हम कृदंत प्रत्यय कहते हैं। तो इसे कहते हैं कृदंत प्रत्यय। अब देखिए इसमें पूछा गया है संज्ञा और सर्वनाम से जो प्रत्यय बनते हैं उन्हें क्या कहते हैं। सही आंसर आपका हो जाएगा तद्धित प्रत्यय, क्योंकि प्रत्यय जो हैं विकारी शब्दों से ही बनते हैं। ये विकारी शब्द संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया चार तरह के हैं। इन तीनों से जो प्रत्यय बनेगा उसे तद्धित कहा जाएगा, और जो क्रिया या धातु से प्रत्यय बनता है उसे हम कहते हैं कृदंत प्रत्यय। सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। अब आपके उत्तराखंड के क्वेश्चन हैं, देखिए उत्तराखंड के कौन-कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं इसमें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है, 21, क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, कटिपानी गाड़ और महाकाली नदी का संगम कहां पर होता है? तो महाकाली नदी यानी कि पिथौरागढ़ क्षेत्र से जो काली नदी निकलती है काला पानी ग्लेशियर से, और इस नदी में एक कुठी यांगटी नदी, कुठी यांगटी नदी मिलती है, और उसके बाद धौली गंगा, पूर्वी धौली गंगा इसमें मिल जाएगी, और उसके बाद गौरी गंगा नदी मिलती है, और इसी नदी में एक आपकी नदी मिलती है कटपानी गाड़। तो कटपानी गाड़ जहां पर मिलती है उस स्थान का नाम है तालेश्वर। तो कटपानी गाड़ जहां पर मिलती है, ये एक तरह का धार्मिक स्थल है और भारत और नेपाल के बीच है, इसे कहते हैं तालेश्वर। बाकी काली नदी आगे जाती है, इसमें बागेश्वर से सरयू और गोमती नदी आकर इस तरह से पंचेश्वर में इसमें मिल जाती है, और ये सरयू नदी है, सरयू भी इसमें मिलती है। तो काली नदी में पूछा गया है, काली कहें या महाकाली कहें, दोनों एक ही नदी है। इसे टनकपुर से आगे हम शारदा के नाम से जानते हैं। तो सही आंसर आपका हो जाएगा तालेश्वर नामक स्थान पर मिलती है। पंचेश्वर में पंचेश्वर में मैंने आपको बता दिया सरयू और महाकाली का संगम होता है। और रामेश्वर में, अब रामेश्वर जो क्षेत्र है, रामेश्वर इसी में आपने समझना है, पिथौरागढ़ क्षेत्र से रामगंगा नदी आती है और सरयू में मिल जाती है। तो रामेश्वर में रामगंगा, कौन सी रामगंगा? पूर्वी रामगंगा, पूर्वी रामगंगा और सरयू का संगम रामेश्वर में होता है। तपोवन में, तो तपोवन जो क्षेत्र है, तपोवन कई जिलों में है। तपोवन आपको आएगा चमोली में भी है, उत्तरकाशी में भी है, पिथौरागढ़ में भी है। तो ये तपोवन ध्यान रखना है, कई जिलों में तपोवन है। चलिए अगला क्वेश्चन, बाईसवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, चंद शासन काल में सीकदार यानी कि जो गांव के ऐसे बूढ़े सयाने और सीकदार होते थे, उन्हें कई लोग जो भूमि के, भूमि कमाने वाले हैं, राजस्व भाग के रूप में सीख देते थे, उन्हें सीख देते थे। अब इसी सीख से सीख दिया जा सकता था उनको, और इसी सीख से एक शब्द बना है सीख भाग। तो एक कुमाऊं में प्रचलित ये शब्द है सीख भाग। सीख भाग किसे कहा जाता है? जब मंदिरों में कोई भेंट वगैरह चढ़ाई जाती है, अन्न वगैरह चढ़ाया जाता है और उस अन्न को कहा जाता है सीख भाग। यानी कि प्रत्येक छह महीने में जब फसल होती है उसके बाद सीख भाग के रूप में नवान्न, नया अन्न चढ़ाया जाता है और उसे बोलते हैं सीख भाग। राजाओं को जो भेंट दी जाती है, जैसे एक घी संक्रांति होती है कुमाऊं में, घी संक्रांति, घी संक्रांति त्योहार को इस बार क्वेश्चन पूछा गया था, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ओलगिया त्योहार। तो ओलगिया जो त्योहार है इसमें राजाओं को भेंट वगैरह दी जाती है, घी का पात्र वगैरह और अन्य सामग्रियां दी जाती थी। अगला देखिए, सामंत और जमींदारों को चढ़ाई जाने वाली भेंट, इसमें कुछ नहीं है, आपको ये वाला ध्यान रखना है, राजा को जो भेंट दी जाती है। अगला इसके बाद क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। उत्तराखंड में दलदली भूमि को क्या कहा जाता है? जैसे आपने देखा होगा काली में एक नदी आती है गजार नामक स्थान से, काली में एक नदी मिलती है अंतिम सहायक नदी, ये कहाँ से आती है पूछा जाता है, तो गजार नामक स्थान से काली की अंतिम सहायक नदी, इसका नाम है लधिया नदी। लधिया चूका चंपावत क्षेत्र में काली में मिलती है। तो ये गजार क्या है? गजार, सिमार, पंचार, इस तरह के जो शब्द हैं सभी दलदली भूमि के लिए प्रयोग किए जाते हैं। इसमें एक शब्द सेम भी आता है, तो सेम भी हम दलदली भूमि के लिए प्रयोग करते हैं, तो सही इसका आंसर हो जाएगा डी, डी डॉग। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, उत्तराखंड में सरोल परंपरा किससे संबंधित है? तो ये सरोल जो परंपरा है किससे संबंधित है इसे बताना है। देखिए सरोल एक प्रकार का विवाह भी है और डोले का ब्याह भी इसे कहा जाता है, आंचल विवाह भी इसे कहा जाता है। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे। पहले उत्तराखंड के क्षेत्र में कई जगह ये परंपरा थी, जैसे कई सैनिक बॉर्डर पर लड़ने के लिए या युद्ध लड़ने के लिए जाते थे तो लंबे अंतराल के बाद घर लौटते थे। उनके माता-पिता द्वारा एक ऐसा विवाह किया जाता था जो बिना वर का विवाह हो जाता था, बिना दूल्हे की बारात जाती थी और लड़की को लेकर आते थे अपने घर में। और इसी विवाह को डोले यानी कि एक डोला ले जाया जाता था या आंचल में विवाह किया जाता था। और उसके बाद जब दूल्हा घर आएगा तब उसकी मुलाकात उससे होगी दुल्हन से। तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता था कि बॉर्डर इलाके में या सेना में लड़ते हुए जवान शहीद हो जाता था और उसके बाद उस दुल्हन को कुंवारी मानकर उसका दूसरा विवाह भी कर दिया जाता था। यानी कि आप ऐसे विवाह को समझ सकते हो, दूल्हे के बिना विवाह इसमें किया जाता था। लेकिन ये परंपरा लगभग समाप्त की तौर पर है, आजकल ऐसा कहीं भी नहीं किया जाता कि बिना दूल्हे का विवाह। तो बाद में विवाह होता था, बाद में दूल्हा आता था, लेकिन दूल्हे के बिना भी दुल्हन को लाया जा सकता था। ऐसे विवाह को डोले या आंचल का विवाह कहा जाता है। तो उसका नाम है एक सरोल परंपरा। सरोला ब्राह्मण अलग है, सरोला ब्राह्मण की, सरोला ब्राह्मण की परंपरा वो अलग है, ठीक है। ये भोजन वगैरह बनाने के लिए जो ब्राह्मण हैं उन्हें सरोला कहा जाता है, लेकिन ये परंपरा है सरोल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, जब लड़की मायके से ससुराल जाती है या ससुराल से मायके आती है तो वह अपने साथ विशिष्ट भोज्य पदार्थ बनाकर लाती है। यानी कि ससुराल से चाहे, चाहे ससुराल से मायके जाए या मायके से ससुराल आए, या, या यहाँ से इधर जाए या इधर से इधर आए, तो कुछ पकवान बना के लाती थी। उन पकवानों को क्या-क्या कहते हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में उनके अलग-अलग नाम हैं। समोड़ भी उन्हें कहा जाता है, हाथ फाणे भी कहा जाता है, कुशोल भी कहा जाता है। कई बार आपने सुना होगा कि कुशोल, क्या कुशोल लाए हैं, इस तरह से भी प्रयोग करते हैं। तो कुशोल या कलियो भी उसे कहा जाता है। और इसी तरह से भेंट करके जो लाते हैं भिटोली भी उसे कहते हैं, भिटोली। तो भिटोली शब्द भी इसी में प्रचलन है, भिटोली वगैरह, तो उसे भी आपने ध्यान रखना है। तो भोज्य पदार्थ को इन सारे नामों से जाना जाता है। कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे कि किस किस नाम से इसको जाना जाता है। अगला देखिए 26वां क्वेश्चन है। अगला 26वां क्वेश्चन, 26वां क्वेश्चन है, महर्षि व्यास के समान, अ, सम्मान में होगा इसमें, ठीक है। महर्षि व्यास के सम्मान में कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो इसमें से देखिए इसका सही आंसर बताइए। महर्षि व्यास के सम्मान में क्वेश्चन थोड़ा सा ऊपर हो गया, अब बताइए इसका सही आंसर। महर्षि व्यास के सम्मान में रक्षाबंधन के दिन व्यासोत्सव मनाया जाता है, तो ये किससे संबंधित है, कहाँ मनाया जाता है? आपको पता होगा व्यास जी के नाम से और दो आश्रम हैं, एक तो व्यास आश्रम, व्यास अगर आश्रम पूछा जाता है, और एक है व्यास गुफा, महर्षि वेद व्यास की गुफा और व्यास आश्रम। व्यास नाम से ये दो स्थान प्रसिद्ध हैं। व्यास आश्रम जहां से काली नदी का उद्गम होता है उस क्षेत्र में पिथौरागढ़ जिले में है, पिथौरागढ़ जिले में व्यास आश्रम। अगर पूछा जाता है व्यास गुफा, व्यास गुफा, गणेश गुफा, मुचकुंद गुफा, ये चमोली जनपद में बद्रीनाथ से ऊपर स्थित हैं, तो चमोली में है। अब जहां व्यास आश्रम है वहां भोटिया जनजाति के द्वारा व्यास घाटी में व्यासोत्सव मनाया जाता है, तो ये पिथौरागढ़ जिले में सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है छब्बीस सत्ताईसवां क्वेश्चन। रामगंगा और विनोद नदी का संगम बूढ़ा केदार में होता है, तो इसमें पूछा गया है बूढ़ा केदार में वहां पे कौन सा मंदिर है? तो जो पश्चिमी रामगंगा है दूधातोली श्रृंखला से निकलती है, दूधातोली से, और दूधातोली से निकलने के बाद गैरसैंण वाले हिस्से से अल्मोड़ा में प्रवेश करती है, तो इसमें एक नदी मिलती है वीनो नदी, वीनो नदी, और जो वीनो नदी है ये नदी मिलती है रामगंगा में वृद्ध केदार नामक स्थान पर। एक बूढ़ा केदार है, बूढ़ा केदार अगर आएगा वो टिहरी जनपद में है, यहाँ पे पूछा गया है वृद्ध केदार, तो वृद्ध केदार मंदिर अल्मोड़ा जनपद में है, अल्मोड़ा जनपद में। तो अल्मोड़ा जनपद में रुद्रचंद द्वारा इसको बनाया गया था वृद्ध केदार का मंदिर। तो सत्ताईसवां क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। रुद्रचंद ने पंद्रह सौ अड़सठ में, पंद्रह सौ अड़सठ में इस मंदिर का निर्माण करवाया। बाद में बाज बहादुर चंद ने भी इस मंदिर में गूंठ भूमि दान दी, गूंठ भूमि। तो आपको कुछ भूमियों के नाम याद करने हैं, जैसे गुंठ भूमि किसे कहते हैं, मंदिरों को दान दी जाने वाली जो भूमि है इसे गुंठ भूमि कहा जाता है। बाज बहादुर चंद ने भी यहाँ पे गूंठ भूमि दान दी थी, तो ये मंदिर वृद्ध केदार के नाम से प्रसिद्ध है, इसे आपने ध्यान रखना है। बाकी इसमें खोह नदी वगैरह भी मिलते हैं, ऊपर से कोसी नदी आएगी, कोसी भी रामगंगा की सहायक है। ये वाली नदी रामगंगा, पश्चिमी रामगंगा है, इसकी सहायक नदी कोसी और गोला नदी भी इसी में जाकर नीचे मिल जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, बिरही ताल या गोना झील कब टूटी? तो विरही ताल या गोना झील कब टूटी, इसका आंसर बताना है। विरही ताल या गोना झील, विरही गंगा यहां से निकलती है, विरही ताल से, विरही ताल से, और इस गंगा का नाम है विरही गंगा। विरही गंगा जो नदी है ये अलकनंदा की सहायक नदी है, ये अलकनंदा की सहायक नदी है। और ये ताल बनी थी, कई बार क्वेश्चन आता है इसमें, अठारह सौ तिरानवे में ये ताल बनी थी। यहाँ पे एक ऊंची पहाड़ी टूटकर नीचे गिर गई थी और उसके बाद इस ताल का निर्माण हुआ। इसके एक साल बाद ये ताल टूट गई अठारह सौ चौरानवे में। दोबारा से 1970 में भी ये ताल टूटकर पूरी तरीके से समाप्त हो गई। तब चमोली जनपद का मुख्यालय गोपेश्वर में लाया गया, 1970 में भी टूटी है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग अठारह सौ चौरानवे आपने ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनतीसवां क्वेश्चन है, असत्य का चयन कीजिए। तो इसमें से असत्य का चयन करना है, क्या असत्य है इसमें? देव स्थान के नाम पर निमित्त जो भूमि होती है, अभी मैंने बताया आपको गूंठ भूमि, एक भूमि आपने सुना होगा विष्णु प्रीति भूमि, विष्णु प्रीति यानी कि जो पुजारी और मंदिर में जो सेवादार है, पुजारी है, उसके नाम पर जो अर्पित भूमि है विष्णु प्रीति, ये भी मंदिरों से ही संबंधित है। तो गूंठ भूमि ये ऑप्शन आपका सही है। अगला देखिए, कत्यूरी काल में प्रांत के समकक्ष जो प्रशासनिक इकाई थे उसे विषय कहते थे। आपने देखा होगा कत्यूरी काल में पांच विषय यहाँ पे प्रसिद्ध थे, तो उनके विषय में सुना होगा टंकणपुर वगैरह जो विषय थे, मायापुर हाट वगैरह, ये भी सही ऑप्शन है। इसमें देखिए इंद्रचंद के समय प्रचलित अफवाह, तो इंद्रचंद ने रेशम के कीटों का व्यापार किया था और एक प्रथा प्रसिद्ध हुई थी पटरंग वाली प्रथा, और जो रेशम के व्यापारी थे उन्हें पटुआ कहा जाता था और उन्होंने जो झूठ बोलने वाली प्रथा प्रचलित की उसे पटरंग वाली कहा गया। इसमें डी ऑप्शन जो है, चंद दरबार में चार ब्राह्मण जो थे उन्हें चौथेकी नहीं कहा जाता है, उन्हें चौथानी ब्राह्मण कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है चौथानी ब्राह्मण। और जो चौथानी ब्राह्मण हैं, चौथानी ब्राह्मणों में कई ब्राह्मण उसमें आते थे, जोशी, बिष्ट, सिमल्टी और मंडलिया। इन ब्राह्मणों में जोशी आते थे, इनमें आते थे बिष्ट आते थे और इसमें सिमल्टी आते थे और इसके अंतर्गत मंडलिया ब्राह्मण आते थे। ये चार ब्राह्मणों का जो ग्रुप था इसे चंद्रराज दरबार में चौथानी ब्राह्मण कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर डी आपका गलत है, बाकी असत्य है, बाकी सब सही है। चलिए अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, केदार मंडल पर ललितादित्य का आक्रमण की जानकारी किस किताब से मिलती है? तो केदार मंडल पर ललितादित्य ने आक्रमण किया और इसकी जानकारी नालंदा वगैरह अभिलेख से भी मिलती है कि ये खस प्रदेश का राजा था। राजतरंगिणी कश्मीर का जो इतिहास बताती है, ये किताब लिखी गई थी कल्हण द्वारा। कश्मीर का इतिहास भी ये किताब बताती है। तो कश्मीर के इतिहास के अलावा इसके इतिहास के बारे में भी बताती है। ग्यारह सौ इक्यानवे में इसने केदार भूमि पर आक्रमण किया था, केदार भूमि को जीता और इसे जीतने के बाद यहाँ से जो गोपेश्वर में त्रिशूल है, इस त्रिशूल को ये उखाड़ कर ले गया था और इसे उखाड़ कर ले जाने के बाद दोबारा से इसने इसमें अपने लेख लिख दिए। गोपेश्वर का जो त्रिशूल है इसमें नाग राजाओं का नाम भी अंकित है, चार नाग राजा हैं उनका नाम अंकित है। इसके अलावा अशोक चल्ल का नाम भी अंकित है। अंशुनाग, विभुनाग, स्कंदनाग और गणपति नाग का नाग नाम अंकित है और बाद में अशोक चल्ल ने इसको यहीं पे स्थापित कर दिया था। तो ग्यारह सौ इक्यानवे या बारहवीं सदी का अशोक चल्ल का लेख भी है और ये त्रिशूल भी इसके बारे में बताता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उत्तराखंड वर्ष 2011 में जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के जनघनत्व के संदर्भ में इसमें बताना है कि जनघनत्व में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है। तो जनघनत्व में उत्तराखंड का 25वां स्थान है, ये सही आंसर हो जाएगा। बाकी जनगणना के बारे में आपको बहुत जानकारी होगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में प्रथम पावर हाउस कौन सा है? तो उत्तराखंड में जो प्रथम पावर हाउस है इसके बारे में देखना है। उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस गलोगी जल विद्युत परियोजना है। गलोगी जल विद्युत परियोजना का इसका निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ था 1907 से, लेकिन एग्जाम में ध्यान रखना इसने विद्युत उत्पादन करना प्रा-, प्रारंभ किया 1909 से। कार्य बहुत पहले से इसमें प्रारंभ हो रहा था और जो 1900 में, सन 1900 में, 1900 में हरिद्वार को देहरादून से रेलवे के माध्यम से जोड़ा गया, तो इसी परियोजना के जो इंजन थे, संयंत्र थे, उन्हें लाने के लिए जोड़ा गया था। लेकिन वो परियोजना मसूरी तक नहीं पहुंच पाई, ट्रेन की परियोजना। बाकी ये उत्तर भारत की पहली जल विद्युत परियोजना है, तो इसे आपने ध्यान रखना है। डा-, इसमें से मनेली भारी जो परियोजना है, ये परियोजना भागीरथी नदी पर उत्तर काशी में है, भागीरथी नदी पर उत्तर काशी में स्थित है, इसे भी आप ध्यान रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, मोहन उप्रेती हैं, तो मोहन उप्रेती कौन है इसमें से बताना है। प्रख्यात पत्रकार हैं, दूसरा ऑप्शन इसमें है प्रख्यात साहित्यकार या सुप्रसिद्ध रंगकर्मी। तो ये नाटककर्मी, रंगकर्मी या निर्देशक हैं, तो सही ऑप्शन आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सी ऑप्शन सही है, मोहन उप्रेती। जैसे आपका कई गीत आता है, काफल पाको, सॉरी बेड़ू पाको जो गीत है, बेड़ू पाको का संबंध भी इनसे है, इनके द्वारा उसको गाया गया है। अगला क्वेश्चन है, अगला descriptive list of martial caste of Almora, ये पुस्तक पूछी गई है, किसकी है? चलिए इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, क्वेश्चन नंबर चौंतीस जो है इसका सही आंसर हो जाएगा गंगादत्त उप्रेती। ये पुस्तक है गंगादत्त उप्रेती की, सही आंसर है डी। अगला क्वेश्चन देखिए पैंतीस क्वेश्चन, पिथौरागढ़ जिले में मालपा जो भूस्खलन की घटना थी, ये घटना कब घटित हुई इसके बारे में बताना है। तो मालपा जो भूस्खलन घटना थी अठारह सत्रह अक्टूबर की अगस्त की रात को थी, तो सत्रह अठारह अगस्त उन्नीस सौ अठानवे में हुई थी। इस भूस्खलन में प्रसिद्ध नृत्यांगना थी, नृत्यांगना वेदी थी, तो उनका भी इसमें निधन हुआ था। प्रोतिमा वेदी, तो उनका निधन भी इसमें पूछा जाता है, प्रोतिमा वेदी का निधन इसमें हुआ था। ये क्या थी? नृत्यांगना थी, इसका भी इसमें निधन हो गया था, इसको भी ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है छत्तीस, हुड़किया बोलगीत किस अवसर पर गाए जाते हैं? तो उत्तराखंड में जो हुड़का बोलगीत है, हुड़के को हाथ में बजाते हुए ये गीत गाए जाते हैं, तो किस अवसर पर गाए जाते हैं? विवाह समारोह पर, ये तो आपका गलत हो जाएगा। इसमें छोलिया नृत्य किया जाता है, कुमाऊं में विवाह समारोह में छोलिया नृत्य होता है। और रोपाई गुड़ाई पर, रोपाई अगर महिलाएं सामूहिक रूप से रोपाई लगा रहे हैं और इसमें एक व्यक्ति हुड़के की ताल पर गीत वगैरह गाता है और उन्हीं गीतों को हम बोलते हैं हुड़का बोल गीत। खेती पर कटाई पर, कटाई के बाद हम कलाई नामक उत्सव मनाते हैं, जब खेत की कटाई वगैरह समाप्त हो जाती है, कलाई उत्सव। इसमें से आंसर हो जाएगा बी, आंसर सही है क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा बी। अगला देखिए, देहरादून जिला मेरठ मंडल से गढ़वाल मंडल में कब सम्मिलित हुआ? तो इसको बताना है, देहरादून जिला मेरठ मंडल से गढ़वाल मंडल, यहाँ पे से लगेगा, मेरठ मंडल से गढ़वाल मंडल में कब सम्मिलित हुआ? अब देहरादून की कहानी देखते हैं। 1817 में ये एक तहसील के रूप में सहारनपुर मंडल के अंतर्गत था। फिर उसके बाद 1825 में इसे कुमाऊं कमिश्नरी में रखा गया।
1825 में कुमाऊं कमिश्नरी, उसके बाद अठारह सौ उनतीस में, अभी ये जिला नहीं बना है, इसको मेरठ मंडल के अंतर्गत रख दिया गया। उसके बाद अगला 1871 में देहरादून को मेरठ मंडल के अंतर्गत ही है और इसे जिला बना दिया गया, देहरादून जिला बन गया। इसके बाद देखिए इसे 1975 में, 1975 में मेरठ मंडल से हटाकर, मेरठ मंडल में ही है जब जिला बना, वहां से हटाकर गढ़वाल मंडल में रख दिया गया। तो देहरादून की जिले की स्थापना 1871 सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है अड़तीसवां क्वेश्चन देखिए, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा किसने प्रारंभ की? तो अंग्रेजी शिक्षा, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ करने वाले प्रताप शाह हैं। प्रताप शाह द्वारा टिहरी में वर्नाक्यूलर, वर्नाक्यूलर मिडिल स्कूल बनाया गया और इस स्कूल को कीर्ति शाह के बाद, सॉरी प्रताप शाह के बाद कीर्ति शाह ने इस स्कूल को कीर्ति शाह ने हाई स्कूल में बदल दिया। मिडिल स्कूल है, हाई स्कूल में बदल दिया। उसके बाद इनके पौत्र नरेंद्र शाह ने, यानी कि जो प्रताप शाह हैं इनके पौत्र नरेंद्र शाह ने इसे इंटरमीडिएट कर दिया। तो इस तरह से आपने ध्यान रखना है, इन्होंने अंग्रेजी शिक्षा यहाँ पे चलाई थी। अगर हम इसमें देखें सुदर्शन शाह, सुदर्शन शाह टिहरी रियासत में टोटल ये छह राजा होते हैं, छह राजा। तो इनके बारे में देखो, पहले राजा सुदर्शन शाह, उसके बाद भवानी शाह, उसके बाद कीर्ति प्रताप शाह, उसके बाद कीर्ति शाह, उसके बाद नरेंद्र शाह और उसके बाद मानवेंद्र शाह। तो ये टोटल छह राजा होते हैं। अगर इनकी क्रम देखेंगे, पचपनवा, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ राजा। इनका शासनकाल 1815 से अठारह सौ उनसठ तक, अठारह सौ उनसठ से 1871 तक भवानी शाह। इनका शासनकाल 1871 से छियासी तक, कीर्ति शाह का 1886 से 1913 तक, नरेंद्र शाह का 1913 से छियालीस तक। अंतिम राजा जो मानवेंद्र शाह है, इनका शासनकाल 1946 से 1 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास तक इनका शासनकाल है। इस तरह से टिहरी के छह राजा होते हैं, इन्होंने बहुत सारे काम किए हैं। तो बड़ा लंबा टॉपिक है, फिर कभी बताएंगे। इसमें देख लीजिए सब क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्यजीव विहार कौन सा है? तो राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्यजीव विहार, पहले देखिए इस क्वेश्चन में कई लोगों को डाउट था कि कितना है, तो केदारनाथ तो है सबको पता है, तो परीक्षावाणी वगैरह में ये गलत लिखा हुआ था, नौ सौ सत्तावन लिखा हुआ था, लेकिन इस बार परीक्षावाणी वगैरह उसने अपडेट किया है। तो पहले हम तो सही आंसर इसका बताते थे नौ सौ पिछहत्तर है, नौ सौ पिछहत्तर किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है, तो ये सही आंसर है, ये गलत हो जाएगा, नौ सौ पिछहत्तर सही। केदारनाथ वन्यजीव विहार। गोविंद वन्यजीव विहार जो है, अभी देखो गोविंद अगर राष्ट्रीय उद्यान आएगा, राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ नब्बे, वन्यजीव विहार की स्थापना उन्नीस सौ पचपन, अस्कोट वन्यजीव विहार उन्नीस सौ छियासी, फिर सोना नदी उन्नीस सौ सतासी में और बिनसर उन्नीस सौ अट्ठासी में। इस तरह से सभी राष्ट्रीय उद्यान वन्यजीव विहार आपको ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, केदारनाथ जो वन्यजीव विहार है दो जनपदों में, केदारनाथ वन्यजीव विहार रुद्रप्रयाग और चमोली जनपद में स्थित है। उत्तराखंड में किस स्थान से रंग संस्कृति जुड़ी है? अब इसमें देखो, देखिए क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया है। रंग संस्कृति या इसे हम रंग संस्कृति भी कहते हैं, तो ये संस्कृति किस घाटी से जुड़ी है? सौर घाटी। अगर हम सौर घाटी देखें, अगर पिथौरागढ़ का ये क्षेत्र है तो मुख्य पिथौरागढ़ का जो क्षेत्र है इस घाटी को हम सिर्फ सौर बोलते हैं, यहाँ की घाटी को। जबकि रंग संस्कृति ये दारमा घाटी है और व्यास घाटी या जोहार घाटी इन क्षेत्रों से जुड़ी है, जोहार से और दारमा से और व्यास घाटी से। इसमें देखो ये ऑप्शन तो है नहीं, ये तो एक भी ऑप्शन नहीं है। तो नीति घाटी, बाकी आपको पता है उत्तराखंड के तीन जनपदों के उत्तरी क्षेत्रों में भोटिया जनजाति के लोग रहते हैं, तो चमोली जनपद में नीति और माणा घाटी में रहते हैं, तो उन्हें तोलछा और मार्चा कहा जाता है। सही आंसर हो जाएगा नीति। उत्तरकाशी में इन्हें जाड़ भोटिया कहा जाता है और पिथौरागढ़ में दारमिया, ब्यासी या सौका कहा जाता है। अगर सिर्फ वैसे आंसर होता, दारमा लिखा होता, तब ये दारमा माना जाता, लेकिन यहाँ पे दारमा वगैरह ऑप्शन में नहीं है। नीति घाटी इसका सही आंसर हो जाएगा, सौर घाटी नहीं होगा। पिंडर वगैरह घाटी तो बागेश्वर में है, ये तो ऑप्शन में नहीं हो सकता। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में शोध संस्थान स्थित नहीं है, कौन सा शोध संस्थान उत्तराखंड में स्थित नहीं है, इसे बताना है।
चलिए इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 41, 41 का क्या आंसर होगा इसे बताइए। क्वेश्चन नंबर है 41। पहला है भारतीय पेट्रोलियम संस्थान 1960 में, इसकी स्थापना 1960 में हुई और देहरादून में इसे 1963 में लाया गया। देहरादून में पेट्रोलियम संस्थान अभी वर्तमान में देहरादून में है, ये भी शोध संस्थान है। अगला देखो आर्यभट्ट प्रेक्षण शोध संस्थान। तो आर्यभट्ट वाला जो संस्थान है ये आपको पता होगा, पहले वाराणसी में इसकी स्थापना 1954 में वाराणसी में हुई थी, वाराणसी में, और इसे 1955 में नैनीताल लाया गया। वर्तमान में नैनीताल में स्थित है। वाडिया हिमालयन भूविज्ञान संस्थान, और वाडिया हिमालयन जो भूविज्ञान संस्थान है 68 में इसकी स्थापना हुई थी 1968 में, और इसे देहरादून में बाद में लाया गया, तो इसको आपने ध्यान रखना है। अगला देखिए केंद्रीय डेयरी शोध संस्थान, ये हरियाणा में है, करनाल हरियाणा में। तो ये ऑप्शन आपका गलत दिया हुआ है, उत्तराखंड में स्थित नहीं है, तो डी ऑप्शन उत्तराखंड में स्थित नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन 42, उत्तराखंड की संस्कृति ठुलो या ढुस्को या ठुलखेल, इसमें पूछा गया है कि किससे संबंधित है। तो ठुलखेल जो है इससे संबंधित कई क्वेश्चन आते हैं। तो ठुलखेल जो है यहाँ पे क्रांति तो नहीं है, विवाह भी नहीं है। ठुल मतलब होता है बड़ा, बड़ा खेल, यानी कि पहाड़ी रामायण इस खेल के माध्यम से बीच में जो व्यक्ति गीत गाता है उसके गीत होते हैं पहाड़ी रामायण पर आधारित। तो ये ठुलखेल या ठुसको पहाड़ी रामायण पर आधारित एक तरह के गीत हैं, पुरुषों द्वारा ये किए जाते हैं। सही आंसर इसका डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें बताना है सी वी आर आई रुड़की में, यानी कि बिल्डिंग रिसर्च जो इंस्टीट्यूट है, बिल्डिंग रिसर्च सेंटर, वो आपका रुड़की में है, सही है। उच्च न्यायालय हाईकोर्ट जो भवन है नैनीताल में है, ये भी ऑप्शन सही है। इसमें से कौन सुमेलित नहीं है बताना है। फूलों की घाटी चमोली में फ्रैंक स्मिथ द्वारा इसको खोजी गई, फूलों की घाटी चमोली जनपद में है। भैरव घाटी, भैरव घाटी पिथौरागढ़ में न होकर ये उत्तर काशी में है, उत्तर काशी की भैरव घाटी, इसको आपने ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा।
अब देखिए अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में राजकर अतिरिक्त सयानों थोकदारों से लिया जाने वाला कर था, तो कौन सा कर था जो सयानों या थोकदारों से लिया जाता था, उसके बारे में बताना है। इसमें देखिए सयानों या थोकदारों से दस्तूर नामक कर लिया जाता था। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें देखिए उत्तरकाशी के शक्ति त्रिशूल में दो स्थानों पर कौन सी लिपि में लिखा गया है, तो इसका बताइए। शक्ति मंदिर में जो त्रिशूल लेख है उसमें कौन सी लिपि में लिखा गया है, इसको देखिए। इसमें देखना बैटरी अब होगा ना रिकॉर्ड, डायरेक्ट होगा ना रिकॉर्ड, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन, उत्तरकाशी के शक्ति त्रिशूल दो स्थानों पर कौन सी लिपि में लिखा गया है? तो जो शक्ति मंदिर में उत्तराखंड से दो स्थानों से आपके त्रिशूल लेख मिलते हैं। एक तो बाड़ाहाट त्रिशूल लेख, जिसे हम शक्ति मंदिर का लेख भी बोलते हैं, तो बाड़ाहाट, बाड़ाहाट त्रिशूल लेख, इसमें हमें शंख लिपि का प्रयोग किया गया है। इसमें जो लिपि मिलती है बाड़ाहाट त्रिशूल में शंख लिपि का प्रयोग किया गया है। जबकि गोपेश्वर वाला जो त्रिशूल लेख है, गोपेश्वर वाला, इसमें लिपि कौन सी है? ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। ब्राह्मी लिपि का प्रयोग इसमें किया गया है। इसमें चार नागराजों का नाम अंकित है, अंशुनाग, विभुनाग, स्कंदनाग, गणपति नाग। इसमें अंशु, विभुनाग, स्कंदनाग और गणपति नाग, इन चार ना, नागराजों का नाम उल्लेखित है। जबकि यहाँ पर गणेश्वर, गणेश्वर नाग और गणेश्वर पुत्र गुह नाग का नाम अंकित है। तो इसे ध्यान रखना है, इसमें शंख लिपि का प्रयोग किया गया है। और विश्वनाथ मंदिर के प्रांगण में आगे शक्ति मंदिर है, उसमें स्थित है ये लेख। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है छियालीस, प्रसिद्ध सदेही रचना किस लेखक की कृति है, इसे बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस, इसका सही आंसर दीजिए सभी। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, इसका आंसर क्या होगा? इसमें देखिए तारादत्त गैरोला सही आंसर हो जाएगा, तारादत्त गैरोला। अगर पूछा जाता है विद्यासागर नौटियाल की रचना, भीम अकेला, ये इस तरह की रचना जो विद्यासागर नौटियाल की है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए इसमें देखिए सैंतालीसवां क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अभी हाल ही में इनको पद्मश्री पुरस्कार भी दिया गया है, तो इनके बारे में पूछा जा सकता है। मध्य हिमालय की कला, ये भी इनकी किताब है। मध्य हिमालय का पुरातत्व भी किताब है। उत्तराखंड का नवीन इतिहास भी किताब इनकी है, लेकिन ऑप्शन नंबर ए जो है ये इनकी किताब नहीं है। धर्मपाल मनराल की ये किताब है, धर्मपाल मनराल, मनराल की किताब है, तो ये आपने ध्यान रखना है। इनकी किताब नहीं होगी, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अड़तालीसवां क्वेश्चन देखिए, राज्य निर्वाण निर्वाचन आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? इसमें सही आंसर क्या होगा? देखिए इसमें अनुच्छेद 243 के जो है इसके तहत राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की जाती है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गोलू देवता का उद्भव स्थान कहाँ है? तो गोलू देवता का उद्भव स्थान बताना है, तो कहाँ है बताइए। गोलू देवता चंपावत से संबंधित हैं, उद्भव स्थान इनका चंपावत है। चंपावत में भी इनका मंदिर है, लेकिन मुख्य मंदिर आएगा, इनका मुख्य मंदिर अल्मोड़ा में है। इनका मंदिर नैनीताल में भी है, अल्मोड़ा में भी, चंपावत में भी। तो चंपावत में ध्यान रखना, जो गोलजू महोत्सव है, इस बार उस गोलजू महोत्सव को 2023 में राजकीय मेला घोषित किया था, तो यहीं के राजकुमार हैं चंपावत के। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 50 है, चीड़ की काष्ठ होती है, तो जो चीड़ है इसकी लकड़ी किससे संबंधित है, ये पूछा गया है 50वां क्वेश्चन। तो चीड़ की काष्ठ जो है, अगर हम साइकस की काष्ठ देखेंगे, साइकस की काष्ठ मोनोजाइलिक होती है, मोनोजाइलिक, और चीड़ की काष्ठ होती है पिक्नोजाइलिक। सही आंसर हो जाएगा पिक्नोजाइलिक, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इक्यावनवां क्वेश्चन है, प्रदीप शाह के शासनकाल में गढ़वाल में काफी समृद्धि प्राप्त की, वह सिंहासन पर कब बैठे? तो प्रदीप शाह का शासनकाल बताना है। प्रदीप शाह का शासनकाल 1717 से 1773 तक, ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रदीप शाह का शासनकाल। अगर हम गढ़वाल के राजा देखें, बलभद्र शाह 43 नंबर के राजा हैं। इसके बाद क्रम देखिए 44 में मान शाह, फिर उसके बाद श्याम शाह, अगले राजा महिपति शाह, फिर पृथ्वीपति शाह, फिर फतेह शाह, फिर बनते हैं उपेंद्र शाह, फिर प्रदीप शाह।
फिर ललित शाह, ललित के बाद जयकीर्ति शाह, फिर प्रद्युमन शाह, प्रद्युमन शाह चौवनवें नंबर के राजा। अब इसके बाद चौवन के बाद फिर टिहरी रियासत के जो मैंने छह राजा बताए थे, इस तरह से राजा हैं टिहरी गढ़वाल के। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, चंपावत के बालेश्वर मंदिर से प्राप्त अभिलेख किस शासक से संबंधित हैं? यहाँ से कई लोगों के लेख मिले हैं, तो क्रांचल देव का 1223 का लेख भी यहाँ से प्राप्त होता है। क्रांचल देव का, नेपाल का शासक, डोटी का शासक क्रांचल देव का लेख भी प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, हर्षिल क्षेत्र में सेब विल्सन प्रजाति को विकसित किसने किया था? तो टिहरी रियासत के राजाओं से भवानी शाह से इसने चार साल के लिए जंगलों को पट्टे पर लिया था और पट्टे पर लेने के बाद यहाँ पे राजा विल्सन बन चुका था। हर्षिल में इसने सेवों के बागान को भी विकसित किया और वो विल्सन प्रजाति के सेब कहलाते हैं। तो फ्रेडरिक विल्सन है, फ्रेडरिक विल्सन द्वारा सेवों की प्रजाति लगाई गई। वर्तमान में भी ये सेब विल्सन प्रजाति के नाम से जाने जाते हैं। चौवनवा क्वेश्चन है, अलविदा कुमाऊं, अलविदा कुमाऊं या कुमाऊं से गोरखाओं की वापसी, ये किताब किससे संबंधित है, इसे बताना है। तो ये किताब प्रोफेसर एल एल वर्मा से संबंधित है। शेखर पाठक की किताब, शेखर पाठक ने पहाड़ संस्था बनाई थी 1983 में और इनकी किताब the Chipko movement people's history, इस तरह से चिपको मूवमेंट से संबंधित किताब है। शिव प्रसाद डबराल गढ़वाल का इतिहास, इन्हें और इसमें जो यशवंत कटोच हैं, इन्हें 2024 में पद्म श्री पुरस्कार दिया गया है, इसे भी आपने ध्यान रखना है। पद्म श्री अवार्ड ये दिया गया है यशवंत कटोच, इनकी भी इतिहास से संबंधित किताब आती है। अभी पुरानी किताबें हमने इनके बारे में कई देख चुके हैं। अगला देखिए कीर्ति ग्लेशियर। अगला क्वेश्चन है कीर्ति ग्लेशियर स्थित है, तो कीर्ति ग्लेशियर पिथौरागढ़ में अगर हम ग्लेशियर देखें, काला पानी ग्लेशियर जहां से काली नदी का उद्गम होता है, और नामिक ग्लेशियर जहां से रामगंगा का उद्गम होता है, ये सारे ग्लेशियर यहाँ पे हैं पिथौरागढ़ में। चमोली जनपद में, चमोली जनपद में सतोपंथ ग्लेशियर, भागीरथी खर्क ग्लेशियर और अन्य ग्लेशियर हैं। सतोपंथ ग्लेशियर से अलकनंदा का उद्गम होता है।
यहाँ पर उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर गंगोत्री ग्लेशियर है और यहीं यमुनोत्री ग्लेशियर भी यहीं है, बाकी अन्य ग्लेशियर भी, कीर्ति ग्लेशियर भी उत्तरकाशी में स्थित है। तो कीर्ति ग्लेशियर उत्तरकाशी में, टिहरी में, टिहरी में खतलिंग ग्लेशियर, खतलिंग ग्लेशियर से भागीरथी, खतलिंग ग्लेशियर से भिलंगना नदी का उद्गम होता है, यहाँ से भिलंगना नदी निकलती है। तो ये सारे ग्लेशियर आपने ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, छप्पनवां क्वेश्चन है, खलंगा के युद्ध, खलंगा में आंग्ल गोरखा युद्ध ब्रिटिश सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो क्वेश्चन नंबर देखिए छप्पनवां है, क्वेश्चन नंबर छप्पन, इसका सही आंसर बताइए। खलंगा में जो युद्ध हुआ था इसमें किसने नेतृत्व किया था ये पूछा गया है इसमें, इसका आंसर बताइए। इसमें देखिए मेजर मार्ले और मेजर जिलेस्पी, इसमें सही आंसर हो जाएगा बलभद्र साहब थापा, बलभद्र थापा और जिलेस्पी के मध्य युद्ध हुआ था खलंगा का युद्ध, और इसमें दोनों इसमें मारे गए थे। अब इसमें major general Ochterlony, major general Ochterlony, इन्होंने यमुना नदी से सतलज नदी के बीच में, यानी कि हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र में इन्होंने यहाँ पे मोर्चा संभाला था। मेजर जनरल माल्ले हैं, इन्होंने काठमांडू में संभाला था और इन्होंने संभाला था काठमांडू में। और जो वुड हैं, वुड, इनके द्वारा गोरखपुर में, गोरखपुर में मोर्चा संभाला गया था। तो चार साइड से, चारों तरफ से गोरखाओं ने, गोरखाओं को अंग्रेजों ने घेरा था। तो चारों तरफ से आपने ध्यान रखना है। गोरखपुर से वुड ने और काठमांडू में माल्ले गए थे, इसमें ऑक्टरलोनी हिमाचल प्रदेश में, और जिलेस्पी के साथ युद्ध हुआ था देहरादून के खलंगा का युद्ध, इसमें आपने ध्यान रखना है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में स्थित हिमालय की शिवालिक श्रेणियों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन का चयन कीजिए। तो असत्य कथन चयन करना है। यह हिमालय की सबसे दक्षिणतम श्रेणी है। सबसे ऊपर, सबसे ऊपर का क्षेत्र जो है ट्रांस हिमालय, उसके बाद महान हिमालय, महान के बाद मध्य हिमालय और मध्य के बाद सबसे अंतिम क्षेत्र में शिवालिक हिमालय है। इसे हिमालय का पाद भी कहते हैं। दक्षिणतम हिमालय है, आउटर हिमालय है। तो ए ऑप्शन सही है इसमें। अगला देखिए, इसकी उत्पत्ति मायोसीन और निम्न मायोसीन युग में हुई है। अगर हम देखें तीनों हिमालयों की उत्पत्ति के बारे में, महान हिमालय और मध्य हिमालय और उसके बाद शिवालिक हिमालय, इन तीनों की उत्पत्ति, इसकी उत्पत्ति इओसीन, इसकी उत्पत्ति इओसीन और इसकी मायोसीन और इसकी प्लायोसीन।
प्लायोसीन युग में हुई है। अब इसमें पूछा है इसकी उत्पत्ति मायोसीन से, मायोसीन में तो मध्य हिमालय की हुई है, उसके बाद पूछा गया है प्लायोसीन के मध्य में हुई है, तो इसी के मध्य में हुई है। ऑप्शन बी भी सही है। प्राचीन काल में यह मैनाक श्रेणी के नाम से भी जान, जाना जाता है, शिव की बाहों के रूप में इन्हें जाना जाता है, तो ये भी ऑप्शन सही है। उत्तराखंड में का अधिकांश पर्यटन क्षेत्र शिवालिक हिमालय की श्रेणी में आता है, ये ऑप्शन भी सही है। सबसे ज़्यादा पर्यटक यहीं पर आते हैं क्योंकि हरिद्वार, हरिद्वार ऋषिकेश का क्षेत्र, ऋषिकेश का क्षेत्र इसी के अंतर्गत आता है। बाकी जो नेशनल पार्क हैं, Rajaji national park, Jim Corbett वगैरह, वो क्षेत्र भी इसके अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन, चार, ये चारों ऑप्शन इसमें सही हैं, इन्हें आपने ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अट्ठावनवां, भागीरथी की सहायक नदियों का उद्गम स्थल कौन सा गलत है? इसमें बताना है कौन सा उद्गम स्थल इसमें गलत बताया गया है। तो देखिए इसमें उद्गम स्थल कौन सा गलत है। जाड़गंगा थांगले दर्रे के पास मिलती है, तो हम इसमें देख लेते हैं भागीरथी नदी, भागीरथी नदी गौमुख क्षेत्र से निकलती है, गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। तो इसमें कई नदियां मिलती हैं, जैसे इसमें जो नदियां दे रखी हैं उन्हें फोकस करेंगे। तो जाड़गंगा, जाड़गंगा नदी थांगले दर्रे से निकलकर और यहाँ पे थांगले दर्रे से निकलकर भैरव घाटी में मिल जाती है। भैरव घाटी में केदार गंगा, केदार गंगा केदार ताल से निकलकर और उसके बाद ये मिल जाती है गंगोत्री क्षेत्र में, गंगोत्री मंदिर के पास मिल जाती है। इसमें से भिलंगना नदी गंगोत्री के पास से निकलकर और असीम गंगा डोडी ताल से निकलती है। अस्सी गंगा छह कोने वाला जो ताल है डोडी ताल, डोडी ताल से निकलती है और उत्तरकाशी क्षेत्र में मिलती है। ये वाला जो ऑप्शन है भिलंगना नदी गंगोत्री के पास गौमुख ग्लेशियर से निकलती है, ये गलत दिया हुआ है क्योंकि भिलंगना नदी टिहरी डैम पर इसमें मिलती है, लेकिन कहाँ से निकलती है? ये निकलती है खतलिंग ग्लेशियर से, भिल्ल सरोवर, या ये निकलती है खतलिंग ग्लेशियर से। तो ये खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है, जबकि ऑप्शन में दिया गया है गंगोत्री ग्लेशियर के पास गौमुख से निकलती है। गौमुख से गंगोत्री नदी, ये भागीरथी नदी निकलती है, तो भिलंगना नहीं निकलती। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसमें गलत है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड, अगला क्वेश्चन है उत्तराखंड राज्य में प्रचलित, उत्तराखंड राज्य में प्रचलित वह पर्व जिसमें जौ के पत्तों की पूजा की जाती है और उसे मंदिर में चढ़ाया जाता है तथा दूर रहने वाले परिजनों को लिफाफे या डाक के माध्यम से भेजते हैं। तो ये पर्व अभी कुछ समय पहले ही हुआ है, दो तीन दिन पहले। इसे बोलते हैं बसंत ऋतु का आगमन जब से होता है, बसंत पंचमी। बसंत पंचमी का जो त्योहार है, इसमें घर का जो मुख्य दरवाजा है, इसमें जौ वगैरह के पत्ते गोबर में लगाकर लगाए जाते हैं और कई लोगों को लिफाफे वगैरह से भी पहले भेजे जाते होंगे डाक के माध्यम से, लेकिन आजकल ये परंपरा धीरे धीरे ख़त्म है। बाकी जौ वगैरह अभी भी लगाए जाते हैं। तो ये पर्व कौन सा है? पंचमी का पर्व है। फूलदेई जो पर्व है, फूलदेई या फूल संक्रांति भी इसे कहते हैं, और चैत्र के महीने में जब प्रथम दिन होता है, इस दिन छोटे बच्चे फूलदेई त्योहार मनाते हैं। दीपावली, होली आपको इसमें से पता है, ठीक है। होली, दीपावली को शोक पर्व के रूप में थारू जनजाति के लोग मनाते हैं। बाकी जौनसार क्षेत्र में दीपावली एक माह बाद आती है। अगला देखिए इसमें जियोग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सर्वे के अनुसार भूस्खलन में सर्वाधिक खतरे वाले तीन शीर्ष राज्य हैं। कुछ समय पहले आपने देखा होगा भूस्खलन की दृष्टि से सर्वाधिक खतरा वाला क्षेत्र जो पूछा गया था जिला, जिले में सबसे ज्यादा खतरा रुद्रप्रयाग जिले में था और दूसरे नंबर पर टिहरी था। जबकि ये अलग रिपोर्ट है, इसमें राज्य पूछे गए हैं। सबसे ज्यादा भूस्खलन अरुणाचल प्रदेश क्षेत्र में है, दूसरे में हिमाचल प्रदेश और तीसरे में उत्तराखंड का नंबर है। ये आपके लिए करंट का क्वेश्चन है, इसे आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का मूल संविधान कहाँ संरक्षित किया गया है? तो भारत का जो मूल संविधान है इसे संसद भवन में, संसद भवन में रखा गया है, इसको आपने ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन नंबर, अब सारे आपके जीएस के क्वेश्चन इसमें आएंगे, तो आपको ये ध्यान रखने हैं जीएस के क्वेश्चन। इसे देखिए, हीलियम के बॉक्स में रखा गया है, हीलियम के बॉक्स में संसद भवन में रखा गया है, तो संरक्षित वहां पे किया गया है, खराब न हो, हीलियम के बॉक्स में। अगला देखिए, भारत में आज़ादी के बाद पहला आम चुनाव कब हुए? आज़ादी के बाद भारत में उन्नीस सौ इक्यावन बावन में ये चुनाव हुए थे, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसमें। तो ये तो आज़ादी का है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, इसमें ध्यान रखना है। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहले आम चुनाव हुए हैं। अगला देखिए क्वेश्चन है तिरसठ, क्वेश्चन सिक्सटी थ्री। तो सिक्सटी थ्री में पूछा गया है आपसे कि शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में रखा गया? तो संविधान संशोधन बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर है।
इसका सही आंसर देखिए, इसमें हो जाएगा बयालीसवां संविधान संशोधन 1976। इस संविधान संशोधन को लघु संविधान भी कहा जाता है, लघु संविधान। और इसमें बहुत सारे सुधार किए गए हैं। पहला जो आपसे पूछा गया है शिक्षा वाला, इसको आपने ध्यान रखना है, बयालीसवां संविधान संशोधन। इसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, इन शब्दों को जोड़ा गया है। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द, अखंडता शब्द किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए अगर क्वेश्चन आता है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। सही आंसर इसका सी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए चौसठ, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? पहला इनका निर्वाचन कहाँ से हुआ था? ऑप्शन बंगाल से, कर्नाटक प्रेसिडेंसी से, तत्कालिक, तत्कालीन मध्य भारत से, पंजाब से। तो इनका निर्वाचन पहली बार बंगाल से हुआ था, बंगाल क्षेत्र से। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखिए, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन का जो मूल अधिकार है, इसे माना गया? राइट टू एजुकेशन मूल अधिकार माना गया, ये पूछा गया है। तो इसमें हो जाएगा, हमने इसमें संविधान संशोधन करने के बाद अनुच्छेद 21 ए जोड़ा इसमें, तो शिक्षा के अधिकार से संबंधित अनुच्छेद 21 ए है। अगर पूछा जाता है कौन सा संविधान संशोधन है, तो इसमें छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा हमने ये जोड़ा। और अगर पूछा जाता है राइट टू एजुकेशन जो बिल था ये कब लाया गया, तो 2009 में लाया गया और 2010 से इसे लागू किया गया, इसमें ध्यान रखना है। इसी के द्वारा हमने जो मूल कर्तव्य हैं उन मूल कर्तव्यों को भी हमने इसमें जोड़ा है, उन्हें भी हमने ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सॉरी मूल कर्तव्य इसमें नहीं, मूल कर्तव्य ऊपर वाले में ध्यान रखना है। इसमें ध्यान रखिए ये वाला 2009 में राइट टू एजुकेशन पॉलिसी और छियासीवां संविधान संशोधन, और बाकी अनुच्छेद अगर पूछा जाता है 21 ए इससे संबंधित है। अगला देखिए, किस फिटनेस प्लेटफॉर्म के फिट, फिनटेक प्लेटफॉर्म के बैंक को 29 फरवरी के बाद अपने खाते में किसी भी तरह के जमा धनराशि स्वीकार न करने का आदेश भारतीय रिजर्व बैंक ने दिया है? तो कौन सा इसमें पूछा गया है कौन सा प्लेटफॉर्म है बैंक से संबंधित जिसको बैन किया गया है, लेकिन ये दोबारा से चालू हो जाएगा। अभी ये पेटीएम से संबंधित है, पेटीएम पेमेंट बैंक। तो पेटीएम पेमेंट बैंक पर इसमें जुर्माना वगैरह लगाया गया था, तो इससे संबंधित है पेटीएम पेमेंट बैंक। अगला देखिए, पेटीएम पर बैन लगा था, बाकी ये खुल जाएगा दोबारा से। अगला इसमें क्वेश्चन है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? तो 1938 में वयस्क मताधिकार के तहत संविधान सभा की गठन की मांग जवाहरलाल नेहरू द्वारा की गई थी, इसे आपने ध्यान रखना है। और कैबिनेट मिशन योजना के तहत 1946 में बाद में चुनाव हुए, 1946 में यहाँ पे चुनाव किए गए कैबिनेट मिशन के आधार पर। अगला देखिए, इसमें आंसर इसका हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिया गया है? तो संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जिसमें हिंदी भाषा के विकास से संबंधित बताया गया है? क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, इसका आंसर बताइए। अड़सठ में हो जाएगा 351 से संबंधित। अगर आएगा राजभाषा से संबंधित, हिंदी या हमारी राजभाषा, राजभाषा से संबंधित उल्लेख कौन से अनुच्छेद में है? तो 243 में इसमें बताया गया है कि संघ की राजभाषा क्या होगी, संघ की राजभाषा, इससे संबंधित उल्लेख है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल के बाहर सीरियस नामक चमकीले तारे को क्या कहते हैं? सौरमंडल के बाहर जो सीरियस नामक चमकीला तारा है इसे डॉग स्टार कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, पेरियार टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो बताइए पेरियार जो टाइगर रिजर्व है किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में बांदीपुर, बांदीपुर इसमें है, केरल में ये है पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, और राजस्थान में केवलादेव, केवलादेव और रणथंभौर, रणथंभौर ये भी राजस्थान में स्थित है। तो ये ध्यान रखना है, केरल सही हो जाएगा, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान केरल में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व की सबसे लंबी भूमिय सीमा किन दो देशों के बीच लगती है? तो आपने देखा होगा इसमें कनाडा और यूएसए के बीच उनपचासवीं समानांतर रेखा, उनपचासवीं समानांतर जो रेखा है इन दो देशों के बीच है। भारत और चीन के बीच मैकमोहन, मैकमोहन रेखा और नेपाल और भारत के बीच काली नदी, काली नदी विभाजन का काम करती है और अन्य जगहों पर उत्तराखंड में काली नदी, बाकी अन्य जगहों पर और क्षेत्र है। रूस और चीन के बीच कभी ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रूस और चीन के बीच जो सीमा रेखा बनाती है कौन सी नदी है, तो ये पूछा जाता है आपसे अमूर नदी है, अमूर नदी सीमा रेखा बनाती है यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन, कौन सी रेखा भारत के लगभग आधे हिस्से से होकर गुजरती है? तो भारत के आधे हिस्से से अगर हम ग्लोब में देखें, बीच में भूमध्य रेखा इक्वेटर और इसके साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में कर्क रेखा, कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में मकर रेखा, मकर रेखा। और इसमें जो भारत स्थित है, भारत इस तरह से यहाँ स्थित है, मतलब भारत के बीचों बीच से जो जाती है कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कर्क रेखा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन, अरावली और विंध्य क्षेत्र कौन से, विंध्य क्षेत्र के बीच में कौन सा पठार स्थित है? तो अगर हम भारत में देखें अरावली श्रेणी और विंध्य श्रेणी, इन दोनों के बीच में पूछा गया है मालवा का पठार हो जाएगा। मालवा का पठार, ये ऑप्शन तो सीधे वैसे ही हट गया था, इन दोनों के बीच में मालवा का पठार है, मालवा का पठार, अरावली श्रेणी, अरावली और यहाँ विंध्य श्रेणी, विंध्य, विंध्य श्रेणी, इन दोनों के बीच में। चलिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, तो राष्ट्रीय जो डेयरी अनुसंधान संस्थान है करनाल हरियाणा में स्थित है। करनाल हरियाणा में, ये आपने ध्यान रखना है। करनाल हरियाणा, हरियाणा में स्थित है, इसको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है पिछहत्तर क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा नई रेलवे परियोजना सहित मेथेनॉल संयंत्र की शुरुआत की थी? तो इनके द्वारा मेथेनॉल संयंत्र रेल से संबंधित है, असम में की गई थी, असम इसका सही आंसर होगा। अगला देखिए क्वेश्चन, तुंगभद्रा के तट पर कौन सा साम्राज्य स्थित हुआ? तुंगभद्रा के तट पर, इसमें से सही आंसर हो जाएगा विजयनगर साम्राज्य। विजयनगर साम्राज्य छिहत्तर का सही हो जाएगा विजयनगर साम्राज्य। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, राणा कुंभा के चित्तौड़ का विजय स्तंभ किस युद्ध के बाद बनाया गया? इनके द्वारा सारंगपुर के युद्ध के बाद ये चित्तौड़ का विजय स्तंभ बनाया गया। महमूद खिलजी के मध्य 1437 में ये युद्ध हुआ था, महमूद खिलजी और इनके मध्य में हुआ था, राणा कुंभा के बीच में। इन्होंने उसके विजय में विजय स्तंभ बनाया था, चित्तौड़ का विजय स्तंभ। ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन, पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ है? तो पहिए का आविष्कार अगर हमने देखा कि पाषाण जो काल है, पाषाण काल, इसे तीन भागों में बांट दिया गया, पुरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। इसमें अगर हम खोज देखें, नव पाषाण काल में किस किस की खोज, पहिए का आविष्कार, पहिए की खोज, बाकी कृषि, कृषि भी नव पाषाण काल में। इसमें जो हमारे हथियार थे थोड़ा सा चेंज हो गए, माइक्रोलिथ टाइप के छोटे छोटे हमने पत्थरों के औजार बनाने शुरू कर दिए। अगर आएगा आग की खोज, आग वगैरह की खोज पुरा पाषाण काल में की गई है। तो इसमें आएगा सही आंसर इसका हो जाएगा नव पाषाण काल। पहिए की खोज वगैरह या कृषि या स्थायी निवास और जानवरों को हमने पालतू बनाना शुरू कर दिया, ये नव पाषाण काल से संबंधित है। अगला देखिए, रजिया सुल्तान किसकी पत्नी थी? अल्तुनिया इसकी पत्नी थी Razia Sultan. Option number A आपका सही हो जाएगा, अल्तुनिया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल जोते हुए खेत, तो काले रंग की जो चूड़ियां हैं इससे नाम पड़ा है कालीबंगा। कालीबंगा राजस्थान क्षेत्र में है, यहाँ से हमें काले रंग की चूड़ियों से संबंधित नाम है। जुते हुए खेत के प्रमाण मिलते हैं, जुते हुए खेत के प्रमाण। अगर हम इसमें देखें युगल समाधान, युगल समाधान, तो युगल समाधान लोथल से प्राप्त हुए हैं। इसमें मिट्टी की, मिट्टी के आभूषण, मिट्टी के आभूषण आभूषण अगर हम देखें तो ये मिले हैं रोपण क्षेत्र से। अगर इसमें हम देखें कि बाकी ऑप्शन आप ध्यान रख लेना, काले रंग इसमें पूछा गया है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत जुते हुए खेत राजस्थान के कालीबंगा क्षेत्र से प्राप्त हुए हैं। बिल्ली के पंजे के निशान वगैरह भी यहीं से हैं। हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा गया है? कुणिंद नहीं है इसमें, कुणिक है। तो कुणिक किस शासक को कहा गया है? इसमें से जो अजात शत्रु है इसे कुणिक कहा गया है। ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। अगला देखिए, भीम का, भीम जो ऐप है इसका पूर्ण रूप क्या होगा? इसका फुल फॉर्म बताना है। भीम जो ऐप है इसका फुल फॉर्म इसमें हो जाएगा Bharat interface for money, Bharat interface for money, Bhim, ठीक है, B H I M, Bhim app, payment app है भीम, इसका फुल फॉर्म ये है। अगला देखिए, इसके बाद तिरासीवां क्वेश्चन है, फाइल एक्सटेंशन किस लिए इस्तेमाल होता है? तो फाइल के प्रकार की पहचान के लिए, ब, बस दिखाने के लिए, कंपनी की पहचान के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सही आंसर आपका हो जाएगा फाइल के प्रकार की पहचान के लिए ये प्रयोग होता है फाइल एक्सटेंशन। जैसे आपने देखा होगा इसके अंतर्गत कई सारी चीजें इसमें आ जाती हैं, जैसे T X T, dot T X T इस तरह से, बाकी इसमें डॉट डी ओ सी एक्स इस तरह से लास्ट में आते हैं। तो ये है फाइल एक्सटेंशन। अगला देखिए, इसमें आईडीबीआर भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? आईडीबीआर जो बैंक पूछा गया है, चौरासीवां क्वेश्चन, इसका सही आंसर बताना है चौरासी। तो सही आंसर इसमें हो जाएगा 1964। अगर इसमें 1982 में नाबार्ड की स्थापना, नाबार्ड 1982 में, और state bank, state bank of India, state bank की स्थापना 1955 में सही हो जाएगी। तो इसमें से ध्यान रखना है, ये आंसर आपका सही हो जाएगा 1964। अगला क्वेश्चन देखिए, वित्तीय क्षेत्र में एफसीसीबी का पूर्ण रूप है। तो वित्तीय क्षेत्र में foreign, foreign currency commercial brand, इसमें से सही हो जाएगा option number C, Foreign currency convertible bond, foreign currency convertible bond, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। एफ सी सी बी का फुल फॉर्म है। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक साक्षर राज्य, तो यहाँ पे 94% जनसंख्या साक्षर है, तो इसके अनुसार केरल सबसे ज़्यादा साक्षर वाला राज्य है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के लिए को क्या कहते हैं? पहले से जो ऑन कंप्यूटर है इसको रीस्टार्ट करना वार्म बूटिंग कहा जाता है। बूटिंग से संबंधित है, बूटिंग, वार्म बूटिंग। अगला देखिए क्वेश्चन, भारत में आकर बसने तथा व्यापार करने के लिए आने वाले अंग्रेजों का लाइसेंस लेना किस चार्टर एक्ट द्वारा अनिवार्य कर दिया गया था? तो इसमें से जो चार्टर एक्ट है कौन सा होगा, इसका सही आंसर बताइए। 88 चार्टर एक्ट 1813, चार्टर एक्ट 1813। चार्टर एक्ट 1933 में जो बंगाल का गवर्नर जनरल था, भारत का गवर्नर जनरल इसमें बन गया, तो ये आपने ध्यान रखना है। बाकी इसमें चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। इसमें है स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस, ये सही हो जाएगा। रैयतवाड़ी बंदोबस्त थॉमस मुनरो, महालवाड़ी व्यवस्था होल्ट मैकंजी इसके द्वारा की गई थी। इसमें जैसे जमींदारों को अधिकार इसमें प्रदान किए गए थे और इसमें डायरेक्ट गांव के किसानों को अधिकार दिए गए। और उसके बाद महालवाड़ी में जो किसान गांव के मुखिया वगैरह हैं उनको अधिकार इसमें मिले, जो टैक्स वसूली कर सकें और राजस्व इनको दे सकें। इस तरह से अधिकार दिए गए थे। स्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस, रैयतवाड़ी बंदोबस्त मुनरो और इससे संबंधित है। ऑप्शन इसमें से सारे मैंने मिला दिए, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री हो जाएगा। अगला देखिए, स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे में के अंतर्गत जमींदारों की उपेक्षा की गई थी कि वे खेतीहरों को पट्टा जारी करेंगे। अनेक जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किए, इनका कारण क्या है? तो अभी मैंने इसमें बताया था कि जमींदारों को इसमें अधिकार दिए गए, तो जमींदारों के ऊपर कोई भी सरकारी नियंत्रण नहीं था, इस कारण से इन्होंने अनेक लोगों का शोषण इसमें किया है और जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किया। ऑप्शन नंबर बी है, इनके ऊपर कोई भी सरकारी तंत्र का नियंत्रण नहीं था उस समय, तो इस कारण से इन्होंने मनमानी ढंग से ये काम किए। अगला देखिए क्वेश्चन, चार वर्ष के बाद, अब रीजनिंग के क्वेश्चन है, मैं इनका आंसर बता देता हूं आपको सारों का। रीजनिंग के क्वेश्चन देखिए, इनका आंसर देखिए सभी। एक मिनट टाइम दीजिए आप, इनका आंसर मैं बता देता हूं सबका। 91 है, चार वर्ष के बाद ए की आयु, पांच वर्ष बी की आयु का अनुपात छः अनुपात पाँच है और चार वर्ष पूर्ण ए की आयु। इस क्वेश्चन को आप पढ़ लेना, सही आंसर इसका हो जाएगा option number A. Option number A इसका सही आंसर है बीस वर्ष। तो क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप खुद हल कर लेना इसको, तो मैं सारों के आंसर बता देता हूँ। इसमें देखिए ऑप्शन नंबर अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है छः अनुपात दो सौ बाईस और सात का इसमें क्या आएगा, तो इसमें तीन सौ पचास हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा तीन सौ पचास। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। एक समूह के समान संख्या में गाय चरवाहों की टांग चरवाहे हैं, टांगों की संख्या सिरों की संख्या के चार गुना है, साठ, चार गुना से साठ कम है, तो चरवाहों की संख्या इसमें पूछी गई है। तो इसका आंसर देखिए, इसका आंसर है तीस। इसका सही आंसर हो जाएगा तीस। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि किसी पार्किंग में कुल चार पहिए वाले हों तो कुछ तीन पहिए वाले हैं, यदि उनकी कुल संख्या एक सौ पैंतीस है, उनके पहियों की संख्या चार सौ बीस, तब कितने चार पहिए वाहन होंगे? तो इसका सही आंसर पंद्रह हो जाएगा। सही आंसर इसका है पंद्रह, पंद्रह इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन, सौ वर्षों में कितने विषम दिन होंगे? सौ वर्षों में जो विषम दिनों की संख्या है पांच हो जाएगी। सौ वर्षों में विषम दिनों की संख्या पांच। अगला क्वेश्चन देखिए, एक घड़ी जिसको देखने में, क्वेश्चन पढ़ लेना आप इसको पूरा क्वेश्चन, और इसका आंसर मैं बता देता हूं। आंसर है इसमें ए ऑप्शन, दो बजकर पंद्रह मिनट, दो बजकर पंद्रह मिनट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन है और नाइन्टी सेवन जो क्वेश्चन है इसका सही आंसर हो जाएगा थ्री, इसका सही आंसर थ्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 98, इसमें बताना है त्रिभुजों की संख्या, तो इसमें टोटल त्रिभुजों की संख्या 24 हो जाएगी। इन सभी में ये त्रिभुजों की संख्या बतानी है, त्रिभुजों की संख्या इसमें 24 है। अगला देखिए ये क्वेश्चन है तो पासे से संबंधित, इसका सही आंसर हो जाएगा डी डॉग, डी डॉग सही लगा है उसमें 3 हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन 100 है, 100 का आंसर इसमें दिशाओं से संबंधित क्वेश्चन है तो साउथ इसमें आ जाएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।